हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ सुनैना, आपकी गार्डनिंग दोस्त। आज मैं आपको दिखाऊंगी Gompherena plant. मेरे पास Gompherena plant ये है, देखिए बहुत सारा फ्लावर इसमें खिलती है, बहुत खूबसूरत प्लांट है। ये फ्लावर के अंदर में भी बहुत छोटा-छोटा फ्लावर खिलती है। इसको बंगाली में बोताम फूल भी कहते हैं। ये आपके पास में अगर एक बार हुआ तो हर एक बार आप खुद ही इसको लगा सकते हो। ये प्लांट लगाने के लिए सिर्फ इसकी फूलों की ज़रूरत पड़ती है और बहुत सारा फूल हो, हो जाती है। एक प्लांट आप अगर लगाइएगा तो उसके, वो बहुत जल्दी ग्रो होती है और बहुत बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग करती है। इसको आप समर में लगा सकते हो और विंटर में भी लगा सकते हो, लेकिन विंटर में इसकी फ्लावरिंग थोड़ा कम होती है, लेकिन समर में ये भरपूर आपको फ्लावर देगी। तो इसकी फ्लावर के नीचे वाले पार्ट में जो हिस्सा सूख जाता है वो ही आप अगर मिट्टी में डाल दोगे तो उससे ही प्लांट, ये प्लांट दोबारा से हो जाएगा। तो इसकी न्यू ग्रोथ, न्यू ग्रोथ वहाँ से ही होती है। इसकी प्लांट की जो फ्लावर होती है, एक एक फ्लावर आप डेढ़ से दो महीने एज it is रहती है। इसकी फ्लावर एकदम ख़राब नहीं होता, एक ही टाइप का फ्लावर होता है और बहुत दिन ये फ्लावर रहता है। आप अगर ये प्लांट लगाओगे तो आप समझ जाओगे कि प्लांट बहुत ही खूबसूरत होती है। तो ये देखिए, एक फूल मैंने इसमें गिराई थी तो उससे ही कितने सारा प्लांट जो है वो आ गया, चार पांच प्लांट एक फूल से आ गया। तो एक फूल आप तोड़ के जब वो सूख जाएगा, फूल सूखने में थोड़ा टाइम लगता है, डेढ़ से दो महीने, तो उसके बाद आप वो फ्लावर को तोड़ के आप मिट्टी में डाल दो, ऊपर से मिट्टी को छिड़क दो, तो उससे ही न्यू जो प्लांट है वो होता है। और इसको आप स्टोर भी कर सकते हो। अगर ये प्लांट सूख जाएगा तब सारी फ्लावर अगर सूख जाए तो सारी फ्लावर आप इकट्ठे करके आप उसको कोई प्लास्टिक में, कोई बॉक्स में स्टोर कर दो और नेक्स्ट ईयर के लिए इसको संभाल के रख दो। तो ये प्लांट बहुत ही ज़ीरो मेंटेनेंस चाहिए होता है, कोई मेंटेनेंस की ज़रूरत नहीं पड़ती। बहुत अच्छा फ्लावरिंग प्लांट है। आप आपके बालकनी में लगा सकते हो, गार्डन में लगा सकते हो, मिट्टी में भी बहुत अच्छा चल जाता है। बहुत का सारी इसकी कलर मिलती है, वाइट कलर मिलती है, येलो, ऑरेंज कलर मिलती है, लेकिन ये जो कलर है ये पिंक कलर ही ज़्यादा चलता है और ज़्यादा होता है, दिखने में भी ज़्यादा होता है। तो एक एक फ्लावरिंग प्लांट में आप देख रहे हैं कितना सारा फ्लावर हुआ है। बहुत ही जल्दी ये फ्लावरिंग करती है और एक महीने के अंदर ये पूरा भर के फ्लावरिंग करती है। छोटे से प्लांट बड़ा हो के फ्लावरिंग भी एक महीने में कर जाता है। तो ये मेरे पास है, पिछले साल का फ्लावर, इसको मैंने स्टोर किया हुआ था। तो आप देखिए ये फ्लावर जब सूख जाएगा तो इस तरह उसका लुक होता है। तो इसी फ्लावर को कुछ भी नहीं करना पड़ता है, सारी मैं रख देती हूँ। एक फ्लावर से ही आप बहुत सारा प्लांट कर सकते हैं, लेकिन मेरे पास ऑलरेडी बहुत सारा प्लांट है। तो इस तरह इसको मसल के आप मिट्टी में डाल दो, कोई कुछ ज़्यादा कुछ नहीं करना पड़ता है, सिर्फ मसल के इसको डाल दो और ऊपर से मिट्टी अगर आपके पास है तो वो छिड़क दो। तो पानी देना हर वक्त, इसमें ही ये प्लांट चल जाता है। ज़्यादा कुछ फर्टिलाइज़र की ज़रूरत भी नहीं पड़ती। सिर्फ आपके पास अगर बनाना पील फर्टिलाइज़र हो या आपके पास अनियन पील फर्टिलाइज़र हो, वो ही होममेड फर्टिलाइज़र आप देख सकते हो। इसको कोई ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती और बाज़ार से भी कोई महंगा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं पड़ती। बहुत ही लो मेंटेनेंस प्लांट है गर्मियों के लिए। आ, ये बहुत ही अच्छा एक प्लांट है Gompherena, हर कोई भी लगा सकते हैं। इस तरह मैं इसकी जो मिट्टी है उसको कुरेद दूंगी और क्या होगा, इसमें थोड़ा पानी दे दूंगी। चार पाँच दिन के अंदर ही इसमें जो छोटा-छोटा प्लांट वो आना शुरू हो जाएगा।
हर साल ही इसकी जो सीड है उसको संभाल के रख देती हूँ एक बॉक्स में और हर साल ही मैं ये प्लांट करती हूँ। ये प्लांट आप विंटर में भी कर सकते हैं, विंटर में भी होता है, लेकिन विंटर के इसमें इसकी जो ग्रोथ है वो ज़्यादा नहीं होता। समर में और रेनी सीज़न में इसकी ग्रोथ जो है बहुत बहुत ही अच्छा होता है और बहुत सारा फ्लावरिंग करता है, भरपूर फ्लावर करता है और बहुत ज़्यादा सीड हो जाता है। आपके पास अगर जगह हो तो ये सीड आप आ, मिट्टी में भी डाल सकते हैं, ज़मीन हो अगर आपके पास तो। ये बहुत ही एक अच्छा फ्लावरिंग प्लांट है फ्रेंड्स, आप लोग ज़रूर लगाइए। समर में बहुत सारा फ्लावर देती है। Okay friends, bye bye.